उस्तक का नाम रामायन में पारिवारिक आदर्श, लिखक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य, ओडियो वन नारिका श्रद्धिय स्वरूब संसार में जितने भी प्रतिबाशाली, लोकसेवी संत और महापुरुश हुए हैं, उनके निर्मार में उनकी माताओं का ही मुख्य योगदान रहा है इस तथिकों तो सभी स्विकार करते हैं कि बच्चे माता-पिता की प्रतिकृत होते हैं माता-पिता के व्यक्तित्व की छाप बच्चों पर अनिवारी रूप से पढ़ती है उसमें भी मा के व्यक्तित्व का प्रभाव तो और भी अधिक पढ़ता है क्योंकि बच्चा जन्म लेने के बाद से किशोर होने से थोड़ा समझदार होने तक मा के सानिध्य में ही रहता है एक दम शिशु अवस्था में तो उसका पूरा समय मा के सनरक्षन सानिध्य सामीप्य में ही बीटता है मनह शास्त्यों के अनुसार उसी आयू में बच्चे के व्यक्तित्व की आधार भूमी निर्मित होती है इसलिए विक्सित सुयोग और संस्कार वान व्यक्तित्व के निर्मार में सुयोग और सक्षम माता ही समर्थ है यदि माता, इस्रिया, शिक्षा, संसकार, योगिता और गुणों के द्रिस्ट से अविक्से अक्षम रहें तो सुयोग्य नागरिकों के निर्माण की आशा किस आधार पर की जा सकती है समाज में सुयोग ये नागरिकों की बहुलता रहे इसके लिए नारी का विक्सित होना बहुत आवश्यक है किन्तु इन दिनों दुर्भाग से नारी को स्थिति पहुती है और गिरी हुई है समाज में सुयोग ये व्यक्तित्वों की संख्या बढ़े और समाज उचा उठे उसके लिए आवश्यक हैं कि नारी की सिति को सुधार लाया जाए सिति को बदलने और नारी को उन्नत विक्सित बनाने के लिए जन जागरण का कारिख प्रत्म आवश्यक है ये कार जिन कारणों से अधर में ही लटका रह जाता है उनमें से एक प्रधान कारण लोगों की मानिताय भी है कि नारी की प्रशीलता धर्म शास्त्रों के अनुकूल है भी या नहीं न जाने प्रगतिशीलता के साथ आए उत्तरदायत्वों को नारीब संभाल भी पाएगी या नहीं वास्तों में ये दोनों ही प्रश्ण हमारे अज्ञान और विवेक के कारण खड़े होते हैं यदि हम अपने गौरव में इतिहास को देखें तो हमारी ये दोनों शंकाएं बिलकुल निर्मोल और निरर्थक सिद्ध होंगी राम राज्य आदर्श सामाजिक विवस्ता के रूप में हमेशा से स्विकार किया जाता रहा है मात उसी के घटना क्रमों पर ध्यान देने से ये बोध होता है कि नारी हर शेत्र में तथा हर इस्तर पर पुरुष की तरह सक्री और सफल रही है मजे की बात ये है कि धार्मिक आध्यात्मिक छेत्र के व्यक्ति नर नारी के बीच भेद मानने का आग्रह करते हैं जबकि उस अस्तर पर सारे सांसारिक भेद भी समाप्त हो जाते हैं सारा विश्व इश्वर का ही रूप है और उसने अपने आपको नर और नारी दोनों ही रूप में समान रूप से व्यक्त किया है गो स्वामी तुलसीदास जी राम चरित मानस प्रारंब करते हुए भगवान के विराट रूप इस विश्व की वंदना करते हुए लिखते हैं सी राम में सब जग जानी कर रहूं प्रिनाम जोर युग पानी सारे जगत को शी सीता राम में जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रिनाम करता हूँ इस विश्व को भगवान के रूप में नमशकार करते हुए, उन्होंने केवल राम को ही संबोधन नहीं किया, सीता को भी किया है, बल्कि सीता को शीराम से पहले संबोधित किया, इससे सपस्थ है कि भगवान पुरुश और नारी दोनों ही रूप में इस विश्व में यदि प्रधानता दी जाए तो नारी रूप ही दिये जाने योग है। वास्तों में दोनों का भेध हमारी बुद्ध की कल्पना मात्र है। वास्तों में सीता एवं राम प्रकृति और पुरुष में कोई भेध नहीं है। वो तो एकी सिक्के के दो पहलू है, एकी तथ को दो प्रकार से प्रकाश में लाना भर है, इस भाव को तुलसी दाज जी ने एक दोहे में बड़ी सुन्दर्ता से व्यक्त किया है, दोहा है, गिरा अरत जल बीच सम कयत बिन नबिन बंदव सीता राम पद जिनही परम प्रियखिन जो वाड़ी और उसके अर्थ तथा जल एवं लहर की तरह कहने भर के लिए अलग है, परंत वास्तों में अभिन एक है, उन श्री सीता राम जी के चरणों की मैं वंदना करता हूँ, जिने दीन दुखी बहुती प्री है, इससे सपस्ट हो जाता है कि भगवान के पुरुष रूप और नारी रूप दोनों में कोई अंतर नहीं है, जहां वाड़ी है, वहां अर्थ हो गई, जहां पानी है, वहां लहरे होंगी, उन दोनों के कार्य और महत्ता में कोई अंतर नहीं किया जा सकता, परंतु इन दोनों उक्तियों पर ध्यान देने से ये तथ्य सामने आता है कि पहले बार पद का आरंभ सीह से किया गया, तथा दूसरी बार गिरा से, दोनों ही इस्त्री वाचक शब्द हैं, ये प्रियोग इस्पस्ट रूप से मात्र शक्त को प्रधा लंग में श्री जानकी जी को वंदना करते हुए तुलसी दाजी ने मात्र शक्त की उस विशेष्टा को उभारा है, लिखा है मैं उन श्री जानकी जी के दोनों चरण कम लोग को मानता हूँ, जिनकी कृपा से निर्मल बुद्धी पाऊँ निर्मल बुद्धी की कामना तुलसी दाजी और किसी पात्र से नहीं कर सके, क्योंकि वो केवल मात्र शक्त से ही मिल सकती है दार्शनिक पक्ष से देखा जाए, तो सद बुद्धी की प्राप्ति गायत्री महाशक्त से ही होने का तथ्य सामने आता है गायत्री भी मात्र रूप है, उसे किसी भी नाम से माना और पुकारा जा सकता है इससे अंतर कुछ भी नहीं पढ़ता यहारिक दुरस्ट से बच्चों को प्यार करने, मिठाई देने, खिलोने देने में तो सभी लोग रस लेते हैं किन्ति यदि बच्चा किसी भी प्रकार गंदा हो जाए, तो उसे स्वच बनाने के लिए मा को ही पुकारा जाता है निर्मलता प्रदान करना मात्र शक्त की अनुपम विशेस्ता है, फिर बुद्ध के निर्मलता तो वो विबोती है, जिसके साहरे संसार की हर उपलब्ध पाई जा सकती है इसी प्रकार जब उसे मात्र रूप में व्यक्त किया जाता है, तो भी किसी नारी वाचक नाम रूप के सहरे उसे समझा जा सकता है वो आदिशक्ती अपनी इक्छा नुसार कोई भी रूप बना लेती है नारजी पार्वती जी के संबन्ध में यही भाव प्रकट करते हुए कहते हैं वे जगत की उत्पत्ती पालन और संघार करने वाली हैं और अपनी इक्छा से ही लीला के लिए शरीर धारन करती हैं इश्वर के पुरुष रूप के साथ जो विशेशन जुड़े रहते हैं वही सबनारी के रूप के साथ भी जोड़े गए हैं स्रजक, पालक, संघारक वो तीनों ही रूपों में है यदि प्रभू निज इच्छा निर्मित तनुम है तो मा भी निज इच्छा लीला वपुधारिनी है वो महाचेतना जब दोनों रूपों के समान सामर्थ युक्त है तो फिर नर नारी में अंतर किस आधार पर रह जाता है यह नारी के मातर शक्त के अलोकिक रूप की बात हुई लोकिक रूप में भी अदुती है लोग अपने पुरशार्थ से अपने गुड़ों से बड़े बड़े लोगों को प्रभावित कर लेते हैं उन्हें अनुकूल बना लेते हैं किन्तु नारी तो उस पर ब्रह्म परमात्मा को भी शिशु बनाकर गोद में खेलने के लिए विवश कर देती है दोहा व्यापक ब्रह्म निरंजन निर्गुन विगत विनोद सो अजप्रेम भगति बस को सल्या के गोद जो व्यापक निरंजन माया रहित निर्गुन विनोद रहित और अजण्मा ब्रह्म है वही प्रेम और भक्ति के वश कोशल्या जी की गोद में खेल रहे हैं पुरुष अपनी शक्ति से किसी बड़े व्यक्ति को मजबूर करके उपर से जुका भी ले तो भी वो अंदर से विद्रोही बना रहता है किन्तु ये नारी की भाव शक्ति ही है जो उस सकल ब्रह्मांड नायक को भी हर प्रकार वश में कर लेती है सामान ये रूप से लोग भावुकता के चड़ों में अपना बौधिक संतुलन खो देते हैं जो उसे बनाय रखता है उसे बुद्धि विवेक की दृष्टि से महान माना जाता है इस कसोठी पर तो नारी खरी उतरती है भगवान के अवतरण की इक्षा से मनु एवन शत्रूपा तप करते हैं भगवान उनके तप से प्रभावित होकर प्रकट होते और वर्दान मांगने को कहते हैं मनु उस समय भावना में बह जाते हैं प्रभु को अपने पुत्र रूप में आने को कहते हैं किन्तु शत्रूपा रानी अपनी इक्षा पीछे करके प्रभु की इक्षा को ही प्रधानता देती हैं। वे कहती हैं कि आप हमारा हित अधिक समझ सकते हैं। जो विभूतिया आप अपने प्रीव भक्तों को देना उचित समझते हैं, वही हमें दे। दो हा है सोई सुख सोई गति सोई भगति सोई निज चरन सनेव। सोई विवेक सोई रहनी प्रभु हमई ही क्रपा कर देव। ये प्रभु, वही सुख, वही गत्य, वही भक्ति, वही अपने चर्णों में प्रेम, वही घ्यान और वही रहन-जैन खुरफा करके हमें दीजिये मनु और शतरुपा दोनों का प्रेम भगवान के प्रती समान था, उन्होंने तब भी समान किया था फिर मनु अपनी सुखान भूती को प्रधानता दे बैठे और शत्रूपा ने अपनी इच्छा प्रभू के निरने से मिला दी ये कैसे संबह हो सका इसका कारण है कि नारी की सहज पवित्रता और समर्पन बुद्धी इन विशेस्ताओं के कारण तात्विक दृस्ट से नारी ईश्वर के अधिक निकट रहती है उसे अधिक स्पस्टिता से अनुभू कर पाती है इसलिए उनके अधिक अनुकूल रह पाती है किसी विशे की जानकारी होना तथा उस संबंध में अनुभूती होना दोनों में बह भगवान सर्व व्यापी है ये जानकारी सभी को होती है किन्तु उसके विश्व व्यापी विराट रूप की अनुभूती विडलों को ही हो पाती है नारी में ये चंता पुरुष की अपेक्चा अधिक है जब भगवान राम बालत के रूप में अवतरित हो गए तब पिता द दश्रत नहीं कोशल्या ही उनका विराट रूप देखने में सफल हो सकी प्रभू ने उन्हें ही वो दिव्य दर्शन दिये दोहा दिखरावा मात ही निज अद्बुत रूप अखंड रोम रोम प्रतिलागे कोटी कोटी ब्रह्मंड उन्होंने माता को अपना रूप दिखा जिसके एक रोम में करोणों ब्रह्मांड लगे हुए हैं नारी को इस छमता के समर्थन में रामायन का एक प्रसंग बड़ा मारविक है रावन अपने हैंकार वर श्री राम को साधारन मनुश्यमान कर तकरार बढ़ाता चला जाता है रावन अद्विती विद्वान था किन् सुष्म द्रिस्टि का उसमें अभाव है परंतु मंदोदरी वो द्रिस्टि देखती है तथ्य को देखती है तथा रावन को समझाते हुए उससे अपनी अनुभूती पर विश्वास करने को आग्रह करती है दोहा विश्वरूप रगवंश मनी करों वचन विश्वासू ल मेरे वचनों पर विश्वास कीजिए कि ये रगुकुल के शिरोमणी श्री राम चंजी विश्वरूप है ये सारा विश्व उन्हीं का रूप है वेद जिनके अंग अंग में अनेक लोगों की कल्पना करते हैं इस आग्रह के साथ मंदोदरी ने इश्वर के विराट रूप का इतना अच्छा वर्णन अन्यत्र कहीं ने मिलता दुख और उतेजना के चड़ों में भी विवेक का संतुलन बनाए रखना असामान्य आंतरिक चमता का प्रमाण माना जाता है नारी उस पक्ष से भी कमदोर नहीं है धनुष यग्य के प्रसंग में जब ये लगा कि कोई भी वीड सीता के विवा के शर्त पूरी नहीं कर पा रहा है तो राजा जनक जैसे ग्यानी भी उतेजित होटे जब शीराम धनुष उठाने के लिए खड़े हुए तो उन्हें बच्चा कहकर उनके प्रयास को अनुचित कहा जाने लगा किन्तु उस बाल वेश के पी तेजवन तेलगु गनियन रानी एक चतुर सकी कोमल वानी से बोली हे रानी तेजवान को देखने में छोटा होने पर भी छोटा नहीं गिनना चाहिए उस सकी ने कुमबज रिशी द्वारा समुद्र सुखा डालने सूरी द्वारा अंधकार निवारन छोटे से मंत्र की भावना प्रकट की जो सत्य प्रमारित हुई नारी की आंतरिक भावनात्मक तथा व्यवारिक छमताओं को भुला कर उसे विवेक हीन पिछडी हुई बुद्धी वाली कोरी भावुक मानना बड़ी भारी भूल है नारी में आज जो बौधिक पिछड़ापन तथा अनुच सहा दिखाई देता है वो स्वाभाविक नहीं है वो तो लंबे समय तक बंधन में रहने निश्क्रे पड़े रहने की प्रतिक्रिया ही है अच्छी से अच्छी धातु का ओजार भी उपेचित पड़ा रहने पर खराब हो जाता है शरीर का कोई भी अंग लंबे समय तक बां हर छेत्र में वो अनुखे कमाल दिखाती रहती है रामायण में ग्यान और विवे की तरह भक्ती और तब के संबंध में भी नारी के अपने ही किर्दिमान है शबरी महिला थी वो भी भीलो जैसी अविक्सित जाती की उस पर भी परिवार से परित्यक्ता एकाकी जीवन बित वहांता स्विकार की श्री राम सिता की खोज में थे कमबद राक्षस से उनकी मुटबेड़ो गई वो श्राब गस देवता था भगवान राम के हाथों मरकर अपने मूल रूप को पा गया तब उसने सिता जी की खोज के लिए श्री राम को शबरी की साहता लेने का परामर् शबरी का परिचय देते हुए कहता है सचास्य कथ या मास शबरिम धर्म चारिडेम शमणिम धर्म निपूड माभिग चेति रागवा अर्थात हे रागव आप शबरी के पास जाईए वो धर्म का अर्षरन करने वाली सन्यासिनी धर्म की मर्मग्य वो आपको इस लिशे में बताएंगी शबरी के लिए शमणी धर्म चारिडी और धर्म निपुणा जैसे श्रिस्ट विश्लेशन लगाने के बाद श्री वालमी की को कमी लगी अस्तु भगवान राम के द्रिस्ट में उसे आगे और बढ़ाया लिखा है जब रामचन जी ने शबरी से ये प्रश्न किये तब सिद्ध पुरुशों को मान्य वो व्रद्धा तपस्वनी श्री राम से कहने लगी वो स्वयम सिद्ध थी और अन्य सिद्धों से मानिता प्रात थी इस पस्ठ है कि उस समय का समाज नारी को धर्माचरण में अनाधिकारी नहीं मानता था शबरी जैसे नारी के सिद्धों के मार्क पर असाधर उचाई तक बढ़ने की चंता के बारे में कोई शंका नहीं की जा सकती यही तथ्य तुलसी दार स्कृत रामचरित मानस में भी प्रकट होता है भगवान श्री राम उससे अतिदिक प्रभावित होते हैं अभिमान से कोसों दूर रहने वाली उस साधिका को शायद स्वेम भी अपनी उपलब्धियों का पता नहीं था राम ने उसे भक्त के नौ अंग बताए तथा स्विकार किया कि उसमें भक्त के सभी लक्षण है वे कहते हैं सोई अतिसे प्रिय भामिनी मोरे सकल प्रकार बगति द्रण तोरे हे भामिनी सामान्य भक्त भी मुझे अत्यंत प्री है फिर तुझ में तो सभी प्रकार के भक्त द्रण है भक्त इसाधना में नारी की प्रमाणित्ता का इससे अच्छा और क्या प्रमाण चाहिए शबरी की सिद्धी का प्रमाण भी इसी प्रसंग में मिलता है उसे भविश के चरण जैसे पहले से ग्यात है वो कहती है पंपा सरवर जाने को कहती है सुक्रीव से श्वीराम की मित्रता तथा उस माध्यम से सीता की खोज होने की जानकारी उसे पहले से थी इस पस्ठ है कि वो भक्त थी तपसुनी थी और सिध्धा थी तपस्या की चर्चा उठते ही दिमाग में तुरंत भगीरत का नाम आ जाता है वे अपने तप बल से गंगा को ले आये थे किन्तु उसी इस्तर की तपसुनी महरशी अत्र की पत्नी अनसुया भी है वो कम लोग किन्तु वहाँ पानी का अभाव था अनुसुया ने उन्हें इस अभाव को दूर करके इस पुर्णिकार को तेजी से आगे बढ़ाने का संकल्प लिया अपने तब बल से उन्होंने मंदाकिनी को उस छेत में प्रवाहित कर दिया बंदाकिनी को भी गंगा की एक धारा माना गया है श्री राम को वनवास के समय छित्र कूट पर निवास करने का निर्देश देते हुए महर शिवालमीक जी ने ये प्रकेट किया है उन्ही के शब्द है नदी पुनीत पुरान वखानी आत्र प्रिया निजित अप बल आनी तपो बल से लाई थी ये प्रिशन सा नारी की तप शक्ति का बड़ा प्रेरक प्रमान है किन्तु मानस में तो नारी को तपस्या छेत्र में अद्वती कह दिया गया है इस प्रसंग में तो भागिरजी अनसुया के समकक्ष मिल भी जाते हैं परंतु पार्वती का तप देख धीर, मुनी और ग्यानी बहुत हुए हैं पर ऐसा कठोर तब किसी ने नहीं किया है तपस्या का छेत्र कठिन समझा जाता है कठोर कार्य पुरुशों के उप्युक्त समझे जाते हैं किन्तु यहां नारी उस छेत्र में भी अनुपम सिद्ध हो रही है देवी पार्वती ही नहीं सामान्य महिलाएं भी श्रेष्ट तम तपस्यों में रही है सीता खोज के प्रसंग में स्वयम प्रभा नामक अद्भुट शक्ति संपन्य तपस्वनी का विवरण मिलता है जब बानर वीर सीता का कोई सूत्र ना मिलने से हताश होने लगे तथा प्यास से व्याकूल हो गए तब वे कंद्रा में गए वहां उन्हें एक सुन्दर आश्रम में तपस्वनी के दर्शन हुए दोहा है दीख जाई उपवन वर सरविग सित पहुकंज मंदिर एक रुचिर तहां बैठे नारी तब पुंज अंदर जाकर उन्होंने एक उत्तम उपवन और तालाब देखा जिसमें बहुत से कमल खिलेवे हैं एक सुन्दर मंदिर है जिसमें एक तपो मूर्ति इस्त्री बैठी है ये तपस्या की साक्षात मूर्ति ही स्वेम प्रभाती उसने वानर वीरों को भोजन विश्राम की सुविधा देकर उनकी ठकान दूर की और आश्वासन देकर उनका मनों बलवड़ाया उन्हें रास्ता बताते हुए कहा तुम लोग आखे मोंदलो और गुफा छोड़कर बाहर जाओ तुम सीता को पाओगे पश्ताओ नहीं निराश मत हो उस तपस्विनी ने बानरों को अपने तपोबल से ही समुद्र के किनारे पहुचा दिया जहां संपाती द्वारा उन्हें सीता का पता मिला इस प्रकार सीता की खोज में बानर वीरों का मार्ग दर्शन यह तपोबल संपन इनारी ही करती है यहां परंपरावादी ये तर्क उठा सकते हैं कि एकाथ कोई महिला उस स्थान तक पहुँच गई इसका अर्थ ये नहीं होता कि सभी में ऐसी चमता होती है ये भी अपनी मानेता ना बदलने वाला कुतर की ही है मान लीजिए भारती कुष्टी में विश्व इस तर पर कीरती मान इस्थापित करता है अपना रिकॉर्ड कायम करता है अब ये कहा जाए ये तो एक भारती ने रिकॉर्ड तोड़ लिया वैसे भारत में कोई कुष्टी लड़ता ही नहीं है और नवहा के लोग इस योगे हैं कि उन्हें कुष्टी लड़ने दिया जाए जो तो लोग हासेंगे किन्तु नारी के संबंद में इतने स्पस्ट प्रमार मिलने पर भी ऐसे ही बेकार के तरकों के आधार पर उसे इस छेत्र के अयोगे ठहराया जाता है सजनता का तक आजा है कि इस भूल को स्विकार किया जाए कम से कम नारी को प्रतिबंधित तो नहीं रखा जाए वैसे उसकी तेजस्विता की परंपरा इतनी स्पस्ट है कि कोई भी समझदार व्यक्ति इससे इंकार नहीं कर सकता वर्दान आशिरवाद बहुतों ने बहुतों को दिये होंगे किन्तु मात्र स्वरूपा शक्ति की वर्दान चमता भी अद्बुत है हनुमान पर प्रसन होकर सीता जी अशोक वाठिका में उन्हें आशिरवाद देती है अजर अमूर गुन निधिसुत हो हूँ करहू बहुत रगुनायक छो हूँ पुत्र तुम अजर अमर और गुड के खजाने हो शीर रखुनाज जी तुम पर बहुत कृपा करें रामायन में वरदान आशिरवाद बहुत दिये गए हैं किन्तु सभी जगे आगरे पर पूछ पूछ कर एकाथ गुण दिया जाता है ये मात्र शक्ती ही है कि बुड़ापा रहित अमरता के साथ सारे गुणों का भंडार भी एक साथ बिना मांगे ही दे देती है किन्तु इसका अर्थ ये नहीं कि वो चाहे जिसे जो वरदान दे रेती है सीता जी ने पहले हनुमान जी की परिक्षा ले ली थी जब उसकी जब उनमें सुपात्रता देखकर उन्हें संतोश हो गया तभी उन्हें वरदान दिया था सीता जी ने उनसे अनेक बार प्रश्न किये और हनुमान के उत्तर उन्हें संतोश प्रद लगे मन संतोश सुनत कपिबानी भगती प्रताप तेज बलसानी हनुमान की भक्ती प्रताप तेज और बल से ओत प्रोत वानी सुनकर सीता जी के मन में संतोश हुआ हैनुमान जी में प्रतिभाय, योगिता और शक्ति के साथ भक्ती अर्थात आदर्श के साथ समर्पन की भावना देख करी उन्हें सीता जी ने सुपात्र माना सत्पात्र को तो बिना मांगे ही दिया जाना उचित है नारी की इस छमता और गौरो गरिमा के अनेका अनेक प्रमाण रामकथा में मिलते हैं यदि वस्त उस्तिति को देखा और समझा ना जाए तो था अपनी गलत सलत मानताओं से ही चिपके रहा जाए तो इस्तिति दिनों दिन और बिगड़ती ही जाएगी इसमें कोई संदेह नहीं है यदि अपनी गलत मानताओं से ही चिपके रहने में हम अपनी शान समझते हैं तब तो ईश्वर ही मालिक है फिर तो नारी को घरेलू खिलोना पालतू पशू अत्वावासना पूर्थी की मशीन से कुछ भी अधिक मानने के लिए उसे विक्सित बनाकर उसका अधिक लाबदायक उप्योग करने के लिए हम कभी तयार नहीं होंगे बले ही समय की मांग और न्याय के पक्ष के विप्रीत जाने के कारण हम अपना सर्वनाश ही क्यों न कर बैठें ये हट धर्मी ननर के लिए लाबदायक होगी और ना नारी के लिए किन्त यदि हम समझना चाहें तो बड़े आसानी से समझ सकते हैं कि नारी किसी महातुपूर्ण स्थल पर दायतु समालने में सक्षम है रामचरित मानस में तो हर टेड़े प्रसंग पर नारी को ही नियुक्त किया जाता है एक प्रसंग है जब सुग्रीव बाली की मृत्य के बाद राजा बन गए तथा राज्य सुखों में श्री राम का कार्य भूल गए तब लश्मर जी क्रोधित होकर किश्किंधा पहुँचे उन्हें क्रोधित देखकर सब लोग काप उठे तब सुग्रीव कहते हैं सुनो हनुमंत संगले तारा करीब इंती समुझाओ कुमारा हे हनुमान सुनो तुम तारा को साथ ले जाकर विंती करके राजकुमार को समझा बुजाकर शांत करो तारा को योही नहीं भेज दिया गया वो बड़ी विदूशी और ब्यवहार कुशल थी उसने अपने स्ने और चतुराई से लक्षमण जी को पानी पानी कर दिया वालमी की रमायन में इसका विस्तार से वर्णन मिलता है उसने लक्षमण को बड़ी कुशलता से समझाया कि सुग्रीव तुम्हारे बड़े भाई के मित्र के नाते तुम्हारे आदरनी हैं उनके प्रति अभद्र ब्यवहार शोभा नहीं देता और भावी के अनुरूप सहज इसने प्रकट करके अंदर ले जाकर बिठाला और कहा कि कोई भूल हुई हो तो हम शान्ती से उसका सुधार कर लेंगे आप उतेजना छोड़ दें इस प्रकार तारा ने सारे नगर को भै मुक्त कर दिया एक और विशम परिस्थिति देखिए महावीर हनुमान जी सीता की खबर लेने अकेले ही लंका के लिए चल पड़े देवताओं में खलवली मच गई जिस रावन के डर से लोक पालों का खाना पीना हराम हो रहा है उसके दुर्ग में अकेले हनुमान का क्या हाल होगा सोचा कि इतना बड़ा खत्रा उठाने के योग है या नहीं इस बात की परिक्षा ली जाए तभी उन्हें लंका में प्रवेश करने दिया जाए इस कठिन परिक्षा और अति महातुपूर्ण निर्णे का भार सौपा गया किसी पुरुष को नहीं एक नारी को सुरुषा को उन्होंने हनुमान की बड़ी उप्युक्त परिक्षा ली तब उसने अपना रह से खोलते हुए कहा मोरी सुरन जही लागी पठावा बुद्धि बल मरम तोर में पावा मैंने तुम्हारे बुद्धि बल का भेद पा लिया जिसके लिए देवताओं ने मुझे भेजा था यही नहीं उसने विश्वास पूर्वक ये घोशना भी कर दी कि तुम अकेले ही लंका में जाकर राम कार्य करने में सफल हो जाओगे अपनी परिक्षा में उत्तिन व्यक्ति पर इतने विश्वास पूर्वक घोशना वही कर सकता है जो अपने विशे का माहिर हो सुर्सा का आत्म विश्वास गलत नहीं निकला हनमान जी उसकी परिक्षा में उत्तिन ही होते चले गए इस प्रसंग में हनुमान जी जितने प्रामाणिक सिद्ध होते हैं, सुर्षा भी उससे कम नहीं, अधिकी प्रामाणिक सिद्ध होती है नारी की प्रामाणिकता का एक और बड़ा मजेदार और प्रेरक प्रामाण रामाण में है देवताओं के लिए भी अजेय राक्षस रावन ने अपने दुर्गम किले के एक मात्र दर्वाजे पर किसी पुरुष की अपेक्चाएक नारी को नियुक्त कर रखा था हनुमान लंका में प्रवेश पाने के लिए मक्षर के समान छोटा शरीर बना कर गुशते हैं किन्तु उसकी निगा से बच नहीं पाते नाम लंकनी एक निसी चरी सो कह चले सी मोही निंदरी लंका के द्वार पर लंकिनी नाम की एक राक्षसी रहती थी वो बोली मेरा निरादर करके बिना मुझसे पूछे कहां चला जा रहा है श्री राम की शक्ति से विभुषित हनुमान जी से लंका के सारे राक्षस मिलकर भी पार ना पा सके अकेली लंकिनी विचारी उन्हें कैसे रोक पाती किन्तु रावर ने जिस विश्वास से उसे ये महातुपूर उत्तरदाईत्व दिया था उसमें वो पूरी तरह खरी उतरती है शौरी के छेत में भी नारी के अपने कीर्दिमान है सक्षम रानिया तथा पतियों के साथ युद्ध में भी जाती थी महा भारत काल में सुभद्रा की गर्णा महा रथियों में थी द्रौपदी भी उसी इस्तर की नारी थी क्रिश्णा अर्जुन युद्ध में अर्जुन की सार्थी वो बनी थी कैकेई द्वारा दश्रत की प्रान रक्षा का प्रसंग सर्व विदित है दश्रत जिसे वर्म बांगने के लिए कैकेई को प्रोचसाहित करते हुए मंतरा उसके जीवन की घटना याद दिलाती है हे देवी देवा सुर संग्राम में जब तुम्हारे पती शस्त्रों में घायल हो गए थे तब अपने पौरुष से तुमने उनकी रक्षा की थी इस प्रकार के उदाहरणों से ये बात साफ हो जाती है कि भारत की सांस्क्रिति परंपरा के अनुसार नारी के किसी भी छेत में प्रवेश पर रोक नहीं है और हो सौपे गए बड़े से बड़े करतव विपालन करने में पूरी तरह सक्षम है पुरुष तो बहक कर अपनी छमताओं का गलत उपयोग कर बैठता है तथा समाज का अहित हो जाता है किन्तो भाव संपन नारी तो सभाव तह स्वार्थ से दूर परमार्थ में सहज रुची रखती है रामायन की कथा भी नारी की इसी भावना के माध्यम से प्रवाहित हुई है राम कथा के आदि वक्ता शिव जी कहे जाते हैं उन्होंने कथा पार्वती के आग्रे पर कही थी पार्वती जी ने कथा कहने का आग्रे लोग हित के उद्देश से ही किया था भारत वाज की कथा की उत्पत्ति का प्रसंग सुनाते हुए यागिवल्क जी कहते हैं करने वाली है उसे ही पार्वति जी पूछना चाहती है नारी में लोखित की भावना पुरुष की अभेक्षा अधिकी होती है उनके प्रयास इसी दिशा में विशेश होते हैं बन प्रसंग में रिशी पत्नी अनसुया सीथा जी को उदेश देती है इसके बाद वे अपने कथ सन का उदेश बतलाती हुई कहती है सु मेरे नारी पतिवरत करें सुन सीता तब नाम कईयों कथा संसार हित तो ही प्रान प्रियराम हे सीता सुनो तुम्हारा नाम तो नाम ही ले लेकर इस्त्रियां पतिवरत धर्म का पालन करेंगी तुम्हें तो श्रीराम प्राणों के समा कान-प्री है ये कथा तो तुम्हारे माध्यम से मैने संस्राप के हित के लिए कही है संसार के कल्यान के लिए गई कथा में से हम भी हम यदी अकल लियान का रिष्टर निकालने का प्रयास करें तो इससे बड़ी विडंबना और क्या होगी शास्त्रों और रामायन जैसे ग्रंथों का हवाला दे कर नारी को हीन सिद्ध करना उसे प्रतिबंदित करना अपने साथ और अपनी संस्कृत के साथ इसपस्ट अन्याय है प्रसुत उदाहरण से इसपस्ट है कि रामायन में नारी के चरम उतकर्ष के प्रमान सभी जगह मिलते हैं ये होना स्वाभावी की ह क्योंकि संत तुलसिदास ने उसमें नारी पात्र सीता को भगवान राम से भी अधिक महत्व दिया है वंदना प्रसंग में ही उन्होंने मानस की उप्मा एकपुन्य सरोवर से दी है उसी आधार पर राम चरित मानस की विशिस्ताओं का रोचक वर्णन किया है सरोवर का सब से महत्व पुर्ण संपदा है उसका जल संत तुलसिदास ने इस मानस सरोवर का जल किसे माना राम सी जस सलिल सुधासंग भगवान राम और देवी सीता का यथ इस सरोवर का जल है यहां राम और सीता का महत्व समान है पर शायद लेखा को उसमें संतोश नहीं हुआ इसलिए आगे चलकर उन्होंने इस जल गुण का उलेख करते हुए घूशना की सती शिरो मनी सी गुण का था सोई गुण अमल अनुपम पा था सती शिरो मनी सीता जी के गुणों का जो वर्डन है वही इस जल का निर्मल और अनुपम गुण है इतना सब सुनकर समझकर भी यदि हम नारी की महत्ता ना समझें उसके उतकर्ष की आवश्यक्ता और आचित्य को ना मानें तो इससे बड़ा दुर्भाग और क्या हो सकता है कौशल्या, सीता, मंदोदरी, स्वयम प्रभा, शब्री, अनसुया जैसी देवियों के उज्जल चरित्रों को सुनकर हमारे मन में उत्सा जाग सकता है महिलाएं, स्वयम वैसा बनने और पुरुष अपनी बहन, बेटी, पुत्री, पत्नी एवं माता को इस स्थर पर देखने के लिए लाला ये थो उठें ये स्वाभावी की है, किन्तो इस प्रकार मन लल्चाना भर काफी नहीं है, विकास की कीमत चुकानी पड़ती है इन देवियों ने ये इस तर और समाज ने उनका लाब योही नहीं पा लिया था, उन्हें आगे बढ़ने के लिए अफसर सहयोग और प्रोटसाहन ना दिया जाता या वे स्वयम मुर्दा दिल बनकर बैठी रहती, तो कुछ भी होना संभव नहीं था कामनाए उची उची करने भर से क्या होने वाला है जब तक महिलाए अपने विकास के लिए स्वयम दुर्ड संकल्प नहीं होती उसके लिए कस उठा कर भी प्रेतन पुरुशार्थ करने का साहस पैदा नहीं कर लेती जब तक पुरुशवर्ग उन्हें घर से बाहर निकलने देने में अपनी तोहीन समझता है शिक्चित और स्वावलंबी बनाने में धर्म का उलंगन होता देखता है तब तक ये कल्पनाएं वेकार साबित होंगी समझदारी और विवेक शीलता का तकाज़ा है कि इस्थित को समझा जाएं और जो हानिकारक है उसे सुधार ने उस इस्थित से आगे बढ़ने के लिए प्रेतन किया जाए यदी नहीं किया गया तो समाज और रास्ट पतन के गर्त में किस इस्थित में जा गिरेंगे इस संबंद में कुछ नहीं कहा जा सकता इसके साथ ही इसमें कोई भी संदे नहीं है कि नारी को यदी विकास और उन्नति के समुचित अफसर प्रतान किये जाए उसे आगे बढ़ने में कोई रुकावट न डाली जाए और वर्थमान अवरोधों को हटाया मिटाया जाए तो समाज आज भी उन्नत इस्थित में पहुँच सकता है और रास्ट का भाल गौरव उन्नत हो सकता है हम अपनी प्राचीन गौरव गरिमा को पुना प्राप्त कर सकते हैं मैलाओं के प्रती मानिता सुधारे मनुष्य की एक बहुत बड़ी आवर्शक्ता उसका विवेक है जब तक वो उसका उचित उपयोग करता रहता है तब तक हर पक्ष से गौरव और प्रगती पाता रहता है लेकिन जब प्रमादवर्श एहंकार के कारण अथवा परंपराओं के दबाओं में आकर विवेक की उपेक्षा होने लगती है तो तरह तरह के अनर्थ खड़े होने लगते है समाज में थोड़े मूर्ख हमेशा रहे हैं और रहेंगे वो अपने इस तरह से कुछ न कुछ अटपटी बातें और उटपटांग काम किया ही करते हैं विवेक के अभाव में उन्हें भी परंपरा लोकरीत मान कर समर्थन दिया जाने लगता है जैसे जैसे ऐसी गलत परिपाटियों की और उनके मानने वालों की संख्या बढ़ती जाती है वैसे वैसे ही समाज में उल्टे परिडाम सामने आने लगते हैं नारी के प्रती जन साधारण की मानेताएं इसी ढंक से बिगडी है जब हमारी भारती संस्कृत में नारी को देवी, ग्रह लक्ष्मी, पूर्जी माना गया है तो फिर उसे तिरस्कृत, उपेक्षित, हीन और घटिया इस्तर की मानने का कोई तुकी नहीं है लगता ये है कि एहनकारी पुरुष वर्ग द्वारा नारी की सरलता, सज्जनता और दिवी गुणों का गलत अर्थ लगाया जाने से ये इस्तिती पैदा हुई है नारी में सेवा का समर्पन का भाव स्वाभाविक रूप से होता है विवेक के अभाव में उन्हें लाचारी और मजबूरी समझा जाने लगा उसकी नम्रिता को उसकी कमजोरी और अरोग्यता की प्रतिक्रिया मान लिया गया इन गलत मानेताओं का ना किसी ने प्रतिवात किया ना इस पस्टी करण किया और नारी के संबंद में पुरुष वर्गी नहीं स्वयम वो अपने आपको आरोग अयोग दीन मजबूर और लाचार मानने लगी नारी के संबंद में पुरुषों की और स्वयम नारी की यहीन मान बदली जानी आविश्यक है नम्रता और शालिंता के नाते अपने को छोटा कहना उचित है पर उस कत्थन को सिध्धांत रूप में मानिता दे देना बड़ा-बारी अनरत है उदारण के लिए शबरी का प्रसंग लें भगवान राम जब उसके पास पहुंचते हैं तो वो भा चाने का आभार मानती हुई कहती है केही विधी अस्तुति करों तुमारी अधम जाती मैं जड़ मति भारी अधम ते अधम अतिनारी तिन माह मैं मति मंद अगारी हे पाप नाशक प्रभू, मैं आपकी वंदना कैसे करूँ, मैं तो जड़ बुद्धी हूँ, महा अधम नारियों में भी मंद बुद्धी की हूँ शालिंता एवं शिस्टाचार्थ, अधवा नम्रता एवं भावुक्ता के नाते, ये सब कतन उचित भी है, मानीनी भी, किन्तु इस कतन को सुनकर राम उसे महा नीच मान ले, तो स्वयम शबरी अपने को इतना निक्रिस्ट बना ले, कि दूसरों को उसे नीच कहने का आवसर म गया, उस समय ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि किसी की शालिंता का दुरूपयोग करके, अपने जूठे एहंकार को बढ़ाने की परंपरा से, वे पात्र मुक्त थे, शबरी क्या थी, उन्हें पता था, बालमी की नारामाइड में, कबंध ने फीराम को शबरी का परिचा देते श्रमनी, शबरी नाम काकुस्त, चिरजीवनी, त्वाम्तु धर्मे स्थिता नित्यम, सर्व भूत, नमस्कृतम, हे कुकुस्त, वंशी, श्री राम, शबरी नाम की सन्यासिनी, दीर्ग आयुवाली, धर्म में द्रण, तथा सबसे सम्मान पाने योग है, कबंध ने शबरी को सर्व, भूत, नमस्क्रम सबसे सम्मान पाने योग योही नहीं कह दिया, शबरी की साधना, उसका आचरण, था ही इतना श्रीष्ट, कि स्वयम शीराम भी उससे प्रभावित हुए बिना न रह सके, अपने को मंद बुद्धी कहने वाली शबरी ने उन्हें जो सला दी, उसे उन्होंने साधर स्विकार किया और उस पर चल कर सफलता भी पाई, इस अधम से अधम में ये छमता थी कि उसने स्वेक्षा से योगागनी द्वारा शरीर त्याग करके परम गति पाई, वालमी की जी लिखते हैं, इस पस्ट समझ में आता है, एक और उदाहर ने धन्र श्रीयग्य के बाद चारो भाईयों का विवा हो चुका है, माता, सुनैना, बेटी की विदा के लिए तैयार हैं, श्री राम को बुला कर इसने प्रकट करती हैं और अपनी बेटी सीता को राम के हाथ में सौफ कर नम्रता प्रदर्शित करती हैं, परिवार पुरो जैन मोही राजईी, प्रान प्रिय से जानी भी, तुलसी ससील सने हु लखी, ने जकिंकरी करमानी भी, अर्थात, परवार को, पुरवासियों को, स्वयम को और राजा को सीता प्राणों के समान प्रिय ऐसा जानियेगा, हे तुलसी के स्वामी राम, इसके शील और रुसने को देखकर, इसे अपनी दासी करके मानियेगा, अनुदान देकर भी एहंकार नहीं नम्रता प्रकट करना हमारी संस्कृतिक परंपरा है, कन्या पक्ष यदि इसका निर्वाह करे, तो वो सरानी ही कहा जाएगा, किन्तो कन्या पक्ष की इस शिस्टता नम्रता को उनकी लाचारी मानना भारी भूल है, इस नम्रता को कन्या के सुक के लिए प्रारतना या चाप्रूसी मान कर समय का लाब उठाए, ऐसा कोई नहीं यदि कहीं ऐसा होता है तो वो विवेक हिंदा का प्रमाण ही कहा जा सकता है जहां एक पक्ष आदर्श मानवीता का परिचेदे और दूसरा पक्ष इन आदर्शों को त्याग कर अमानवीता का प्रदर्शन करे ये कहां तक न्याय संगत है हमारी सनातन परंपरा है कि वर पक्षवाले भी कन्या पक्षवालों के प्रतिसने सद्भावना तथा नम्रता शिस्टाचार का ब्यवार करते हैं स्वयम भगवान राम ने इस आदर्श को प्रस्तुत किया है वे बेटी वाले को लाचार एवं दीन नहीं मानते वरन उनके इस अनुदान के प्रतिक्रतग्जिता पूर्ण ब्यवार करते हैं सास ससुर को अपने स्वयम के माता पिता के समान सम्मान देते हैं सास हु समीप गए दो भाई वीरे बंदिपग आशिश पाई तब श्री राम लक्षमन दोनों भाई सास के पास गए और उनको प्रणाम करके आशिरवात पाकर लोट आए जिसने अपनी कन्या बिना शर्ट दी है उसके प्रति सम्मान व्यक्त करना सब ये व्यक्तियों के लिए उचित है यही क्रम आगे चलता है माता सुनैना के नम्रता और भावक्ता में कहे शब्दों का लाव उठा कर कन्याओं के साथ नौकरानियों जैसा ब्यवहार कोई नहीं करता उन्हें पूरा सम्मान और भरपूर इसने दिया जाता है स्व्यम राजा दश्रत इसके आदर्श प्रस्तुत करते हैं रप सब भात सबई सनमानी कही म्रद वचन बुलाई राणी बदू लरिकनी पर घर आई राखे उनयन पलक की नाई राजा ने सभी तरह से सबका सम्मान किया और कोमल वचन कहकर सभी राणियों को बुलाया और कहा बहुएं अभी बच्ची हैं पराए घर आई हैं इनको इस तरह से रखना जैसे नेतरों की पलके रखती हैं अर्थाद इनको सभी तरह से सुक पहुँचाना रामायण में सीता ये किसी भी बहु का थोड़ा भी अपमान नहीं होने पाता है उसके लिए बहुओं के आचरण और परिजनों के सर्जनता दोनों का श्रे दिया जाना उचित है यदि कहीं इस मर्यादा का उलंगन होता दिखाई देता है वहाँ अपने गौरों के प्रति सजग नारी पुरुषों को भूल सुधार के लिए टोकती भी है रामायण में श्री राम ने रावन के बाद सीता के गौरों के प्रतिकूल कुछ शब्द कह दिये तो उन्होंने श्री राम को उनकी मर्यादा का ध्यान दिलाते हुए कहा है हे नर्शार दूल तुम भी क्रोध के वश में होकर नारी के साथ ओछे मनुष्यों जैसा ब्यभार करने लगे सीता और शीराम को सावधान किया जाना सब प्रकार से उचित है मर्यादा भंग करने से स्वयम शीराम की प्रतिस्टा पराँच आ जाती क्योंकि श्रेश्ट पुरुष्टो क्रोध में भी नारी के संबान का ध्यान रखते है इसके प्रमाण सरूप किश्किंधा कांड का एक प्रसंग है सुग्रीव राजिपा कर सीता की खोज में उत्तरदाइत्व की उपेक्षा करने लगे तो लक्षमन कृद्ध होकर नगर में पहुँचे क्रोधित लक्षमन को शांत करने के लिए तारा को भेशते में सुग्रीव ने उससे कहा त्वत दर्शने विशुधात्मा नसको पमकरिश्यती नहीं स्त्रीशु महात्मा नह क्वचित करुनती दारुडम लक्षमन जी शुद्ध अंता करन वाले हैं अतावे तुझे देख कर कुपित न होंगे क्योंकि महात्मा लोग अर्थात सब भी लोग इस्त्रीव के साथ कठोव ब्यवार नहीं करते सुग्रीव के कथना नुसार ही हुआ लश्मन ने तारा को देखते ही अपने को संयत कर लिया सताम समिक छैव हरिश पत्नीम तस्था वदा सिनीयता महात्मा अवांग मुखोन भून मुझेंद्र पत्रह इस्त्री सन्निक अर्चाद विने रत्त कोपह उस समय वीरवर राजकुमार लक्षमन जी कपी राज की पत्नी को देखकर उदास हुए और नीचा मुखकर खड़े रहे तारा को देखकर उनका क्रोध भी दूर हो गया नारी के प्रती ऐसी सहर दैरता भरादरस्टिकोन रखना उचित भी है और आवश्यक भी बारती संस्कृत में नारी त्याग मूर्ति बन कर उभरती है वो इमानदारी से सम्मान देती है तो उसे सम्मान पाने का भी हक है नारी द्वारा आज भी पुरुष वर्ग को काफी सम्मान दिया जाता है उसमें पवितरता का दृस्टिकोर भी रहता है इसमें यदि कमी भी देखती है तो वो सिर्फ इसलिए कि पुरुष वर्ग नारी के दुरुप योग पर ये तुल गया है उसके कारण नारी या तो उसके गलत दृस्टिकोर से समझाता कर लेती है या फिर उसके अंदर विद्रुप के बगावत के भाव फूटने लगते हैं दोनों ही इस्थितियों में नारी की दृस्टि में अंतर पड़ जाता है लेकिन सुभावता नारी की पवित्रता सौमिता से अधिक निकट का संबंद है रामार में इसकी गर्णा पवित्रतम वस्तुओं में की जाती है और उसे वैसी ही प्रात्मिक्ता दी जाती है जिस समय अयोध्यावास्री श्री राम को लौटा लाने के लिए भरत जी के साथ सित्र को ड्रवाना होते है तो उनमें शेष्टता के नाते वशिष्ट जी को आगे किया जाता है लेकिन वे देवी अरुन्धती यग्य के साथ सामान को अपने से भी आगे रखते है सबसे पहले अरुन्धती और अग्निहोत्र की सबसामगरी सहित मुनिराज वशिष्ट जी रत पर सवार होकर चले नारी को यग्य साथनों के समान गिनना कोई अतिश योगती नहीं है सच्चे अर्थों में नारी का सारा जीवन ही यग्य में होता है उसे जितना योग और समर्थ बनाया जाएगा वो उतने ही अधिक अनुदान समाज पर भी खेरती रहेगी ये उसका स्वभाव है इसलिए उसके प्रती पवित्र द्रिस्टिकोंड रखने का आग्रहे श्रिस्ट पुरुष करते रहे हैं रामायर में सब भी समाज के नागरिकों का ये सभाव तो है ही बानरों में भी ऐसी ही द्रिस्टिकोंड विक्सित किया जाता है लंका विजय के बाद जब सीता जी को श्री राम के पास लाया जाता है तो वłe बानरों से कहते हैं देखाउ कपी जननी की नाई भी हसी कहा रगुनात गुसाई श्री राम जी ने हसकर ऐसे कहा कि सभी बानर सीता को मातर भाव से देखें इन पवित्र भावनाओं को पुरुष धारण करें नारी की शील रक्षा के लिए ये आवश्यक है मध्यकाल में ही शील रक्षा के बहाने परदा करने और घर की चाहर दिवारी में बंद रखने की परंपरा चली उसकी सामयिक उप्योकता रही होगी पर सब भी समाज में ना तो ये आज़ के लिए उप्यक्त है और नाहीं प्राचेनकाल में कभी उसका प्रचलन था नारी के लिए परदा घ्रणित प्रता है रावन विजय के बाद विभीशन पालकी में परदा लगा कर सीता जी को राम के पास ला रहे थे राम ने उसका विरोध करते हुए कहा इस्त्रियों के लिए न घर, न चादर, न घुंगट, न कनात, आदिकी, चहार, दिवार, न चिक, आदिका पर्दा और न इस प्रकार का राज सत्कार ही आड़ ओठ करने वाला है जैसा कि तुम कर रहे हो, जो लोग सोचते हैं कि नारी के शली की रक्षा के लिए पर्दा आविश्यक है, उन्हें भगवान शीरान के विचार समझने चाहिए, ये किसी भी प्रकार के पर्दे को अनुचित मानते हैं, और उसके स्थान पर नारी के प्रती पवित्र रखने का आगरह करते हैं, वास्तों में स्वजनों की तो यही मर्यादा है, नारी के प्रती गलत द्रिस्टिकोन होना राक्षसों का लक्षण माना जाता है, उसका परेडाम भी विनाश की रूप में सामने आता है, रावन ने इस्त्रियों पर बुरी द्रिस्टि डाली थी उसका ये पाप उसे ले डुबा, जब वो मारा गया तो देवताओं ने उसकी दुर्गति देखकर उसके कुकर्म को ही उसके नाश का कारण माना, वे कहते हैं, विश्व द्रोह रत यह खल कामी, निज अग गयो कुमार अग गामी, विश्व के द्रोह में तक पर ये दुस् और कुमार पर चलने वाला रावन अपने आपी नस्ट हो गया, नारी के प्रती दूशित दुस्टिकोंड रखना कितना बड़ा पाप समझा गया है, इसका उलेक काग भुशुंडी गरुन समवार में साफ शब्दों में मिल जाता है, अनेक दोशों और उनके परिडामों क ही चर्चा करते हुए, शुकाग भुशुंड जी कहते हैं, काहू सुमति के खिल संग जामी, सुभ गति पाव की परत्रिय गामी, अर्थात, दुस्टों के संग से क्या किसी को सुबुद्धि उत्पन हुई है, परिस्त्री गामी, क्या उस उत्तम गती दुष्टों के संग से क्या किसी को सुबुद्धी उत्पन हुई है पर इस्त्री गामी क्या उत्तम गती पा सकता है इस कथन से इसपस्ट होता है कि नारी शक्ति का दुरुप्योग करने वाले की सद्गती होना किसी भी इस सिति में संभाव नहीं है भगवान राम इस्त्री के प्रती दुरुप्यवार तो दूर उसके प्रती बुरी दृस्टी रखना भी दंडिनी नहीं मानते हैं बाली जब उनके बार से आहत होकर गिर पड़ता है और उन पर अपने बद का दोश लगाता है तो वे बड़े इस पस्ट शब्दों में महिलाओं के प्रती कुद्रुष्टी रखने वालों को कड़ा दंड देने का और चित्य घोशित करते हैं वे कहते हैं इना ही कुद्रुष्टी विलो कई जोई ताही बंदे कचुपाप न होई अर्थाद इनको जो कोई बुरी दृष्टी से देखता है उसे मारने में कुछ भी पाप नहीं होता किसी को मारना तो क्या सताना भी पाप माना जाता है लेकिन अनाचारी को मारना समाज के हित में होता है और वो पाप नहीं होता नारियों के प्रति जहां कुद्रस्टी रखी जाएगी वहां नारी शक्ति खुल कर जन्सहियों के लिए आगे नहीं आ सकती विक्सित नहीं हो सकती भेडिये से भरे जंगल में कौन जाना पसंद करता है इसी प्रकार जहां मनुश्यों में नारी की पवित्रता को खा जाने की हविश होगी वहां नारी अपनी पवित्रता की रक्षा के लिए या तो सिकुर सिमट कर रह जाएगी या विद्रोही बन कर खड़ी हो जाएगी ये दोनों ही स्थितियां दुर्भाग की निशानी है दोनों ही हालतों में समाज नारी से मिलने वाले सहयोग और लाब से हाथ धो बैठेगा लेकिन जहां उसके प्रती पवित्र दृस्टी रखी जाएगी वहाँ वो हर दृस्टी से विक्सित होगी समाज को अपने सहयोग से लाब पहुचाएगी और हर अपसर पर आगे बढ़ कर अपनी दिव्य चमताओं के द्वारा वातावरण में पवित्रता विखेरेगी रस का संचार कर देगी इसलिए भगवान राम अपने लोक मंगल के अभियान में नारी के प्रती पवित्र दृस्टी गोण को सदैव महत्व देते रहे हैं और वैसा चरितार्थ होते देखकर संतुष्ट होते हैं जब सीता जी विवाह मंडप में प्रवेश करती हैं तो उनके प्रतिजन साधारन सम्मान का पवित्र भाव ही व्यक्त करते हैं सीता जब प्रवेश करती हैं उस समय लोगों की मानसिक प्रक्रिया का उल्लेख हिस्प्रकार किया गया है सबई मान नहीं मन किये प्रणामा देखि राम भै पूरन का माम सभी ने उन्हें मनी मन प्रणाम किया श्री राम चन्जी ये देख कर संतुस्ट हुए निश्चित रूप से विवाग के समय नगर के सभी वर्गों के हर उम्र के लोग रहे होंगे लेकिन सभी उन्हें प्रणाम करते हैं ये अयोध्या के नागरिकों की सजनता का प्रत्यक्ष प्रमाण है श्री राम श्रेष्ट समाज की रचना के लिए प्रेत्न शील थे उन्हें ये सत्प्रिवर्थी देख कर संतोष होना स्वाभावी की था श्री राम के बारे में यदि भगवान मानने की भावना है तो फिर हर आस्तिक को उनकी प्रसंता के लिए नारी के प्रती पवित्र दृस्टी ही रखने चाहिए इस बात की पुस्टी और भी अनेक स्थानों पर होती है बन में वालमी की जी भगवान राम के रहने योग स्थानों के माध्यम से पक्तों के गुण बतलाते हैं वहां उन्होंने नारी के प्रती पवित्र दृस्टी का उलेक विशेस रूस से किया है जननी समझान नहीं पर नारी धन उपराव विश्टे विश्भारी अर्थार जो पराई स्थ्री को जन्व देने वाली माता के समान जानते हैं और पराया धन जिने विश्ट से भी भारी है रामायर में एक आंगी निर्देश नहीं है जहां पुरुशों से नारी के प्रती पवित्र भाव रखने के लिए कहा गया है वहां नारीयों के लिए भी संदेश है मध्यम पर पती देख़ई कैसे भाता पिता पत्र ने जिजैसे मध्यम शेडी की महिलाएं पराय पती को कैसे देखती हैं जैसे वो अपना सगा भाई, पिता या पुत्र हो अर्थात समान अवस्था वाले को वो भाई के रूप में देखती हैं बड़े को पिता के रूप में और छोटे को पुत्र के रूप में देखती हैं जहां दोनों पक्ष अपने अपने दिस्टकोंड के प्रति जागरूग रहते हैं वहां नारी के गास तथा समाज में हर इस्थान पर उपयोगिता का मार्ग खुल जाता है अयोध्या में जैसा वैसा मंगल में वातावरण देखने को मिलता है सकल सु मंगल सजे आरती गावई जनुबह बेश भारती अर्थात सभी सुंदर मंगल द्रव एवं आरती सजाए हुए गा रही है मानो सरस्थी जी ही महुत से वेश धारण किये हुए गा रही हो ये है विक्सित समाज का रूप जिसमें एक दो नहीं हर नारी ज्यान और गुणों की द्रिश्चिसे सरस्थी जैसी दिखती है उसकी योगिता के विकास और उप्योग के लिए हर रास्ता खुला है ऐसी इस्तिती में नारी कल्यान की मूर्थी बन जाती है श्री राम के विवा के समय भी यही रूप सामने है रची आरिती बहुत विधाना मुदित करें कल मंगल गाना अर्थाज शकुन और सुगंदित वस्त्वे बखानी नहीं की जा सकती सब रानिया संपूर मंगल साज सजा रही है बहुत प्रकार की आरती बना कर वे आनंदित हुई सुन्दर मंगल गीत गाना गा रही है शकुन और सुगन्नित वस्त में बखानी नहीं जा सकती, सबरानिया संपूर मंगल साथ सजा रही है, बहुत प्रकार की आरती बना कर वे आनंदित हुई, सुन्दर मंगल गान कर रही है मंगल में प्रसंगों में महलाओं को आगे रखा जाता है, शुब चिन लेकर वही खड़ी होती है, धार्मिक कर्मकांड में भी नारी को प्रदानता दी जाती रही है, ऐसे समय पत्नी को पति के दाई और बिठाया जाता है, ये सब होते वे भी न जाने कहां से ये मानेता आग हुसी कि नारी को धर्म शास्त्रों वेद मंत्रों का पाट नहीं करना चाहिए, यग्य नहीं करना चाहिए, आदी आदी, हमारे संस्कृती में कभी इस दिशा में रोक नहीं रही, पुरुशी नहीं नारी भी संध्यावंदन करती थी, राम वन गमन के समय, राम लक्षमण और सीता द्वारा श्रंग वेरपुर में की गई उपासना का इस प्रकार वर्णन किया गया है, ततस्तु जल शेसेन लक्षमण उप्य करो तदा, वाग्या तास्ते त्रयम सध्याम समुपासंत सहिंता, तदंतर लक्षमण जी ने भी जो जल बच रा था, उसका उप्यो किय तदंतर तीनों ने मौन और एकागरचित होकर संध्यावंदन किया, सबी जानते हैं कि संध्यावंदन में गायतरी मंतर का प्रयोग अवश्य होता है, इससे सपस्ट है कि संध्यावंदन गायतरी साधना वेद मंतरों का पाठ आधिनारियों के लिए भी उतने ही पतनी में कोई भेद नहीं रह जाता तो पती के करने योग्य हर कारई पतनी के लिए वर्जित क्यों हो पूजा पाट में ही नहीं महरशी वशिस्थ तो पती के स्थान पर पतनी को राट सिंगहसंद सौपने के पक्ष में थे वालमी की रमाण में प्रसंग आता है कि जब श्री राम को वन जाने की आज्या हो जाती है तो वशिस्ठ जी देवी सीता को उनके इस्थान पर सिंगासन आरूर करने का प्रस्तावर रखते हैं सभी ग्रहस्तों की इस्त्रियां उनकी आत्मा ही हो जाती है अतहा सीता भी राम की आत्मा है वो यहां रहकर राज सिंगासन पर बैठ प्रित्वी का पालन करेंगी इस उधारन से ये बाद शीशे की तरह साफ हो जाती है कि नारी उस समय प्रतिबंद तो थे ही नहीं उनमें बड़े से बड़े दायित्व संभालने की योगिता भी होती थी नारियों द्वारा मंत्र पाठ के प्रमान वालमी की रमायड में कई स्थानों पर मिलते हैं बाली की पत्नी तारा भी विदुशी थी उसने बाली को सुग्रीव से लड़ने से रोका पर जब वो नहीं माना और सलाह की उपेक्षा करके चला गया तो ततह स्वस्त यनम कृत्वा मंत्र व्रिदिज यैशिनी अंतह पुरम सह स्त्रेभी प्रविस्टा शोक मोहिता बाली की विजय के लिए मंत्र युक्तल मंगला चार कर शोका कुल हो अन्य स्त्रियों सहित रनवास को चली गई दुख आपढ़ने पर उसके निवारण के लिए अन्य प्रयासों के साथ पूजा पाठ व्रतादी की अपनी परंपरा रही है उसे नारियां भी पुरुषों के साथ रहें ये उचिती ही है श्री राम के वन गमन पर अयोध्यावासी स्री पुरुष सभी जब तप करते हैं अर्थाद श्री राम के वियोग में अयोध्यावासी नर नारी ऐसे दुखी हो गए जैसे चकवा चकवी और कमल सूरी के बिना दीन हो जाते हैं अता वे भी श्री राम के दर्शन की इक्षा से नियमों और व्रतों का पालन करने लगे इस तरी पुरुषों द्वारा समान रूप से प्रयास करने की बात तो यहां इसपस्ट है ही दुख आपढ़ने पर मनुश्यों के लिए उचित आचरण का संकेद भी है दुख का रोना रोने से उसका निवारण नहीं होता और हाय हाय मचाने से परिस्थितियां नहीं बदलती उसके लिए आवश्यक है कि जैसी परिस्थितियों की इक्षा की जाती हो उसे पैदा करने के लिए आवश्यक नियम और संकल्प का क्रम बनाया जाए उस दिशा में एक संकल्प लिया जाए उसे किया जाए और फिर अगले चरण का संकल्प लिया जाए ये क्रम रच्शील जीवन क्रम कहलाता है यदि शक्ति कम है तो भी इस क्रम से छोटे छोटे टुकडों में मंजिल पूरी करते हुए बड़े बड़े लक्षों तक पहुँचा जा सकता है अयोध्यावासी नर नारी सब एकी दिशा में मिल जूल कर प्रयास करने लगे तो राम राज्य की इस्तिती पैदा हो गई आज भी ऐसे ही प्रयास की आवश्रकता है श्रेष्ट समाज की रचना के लिए जो भी प्रयास आवश्रक है इन सभी में नारी की बराबरी की भूमी का निभानी ही पड़ेगी ना नारी पीछे रहे और ना नर ही उनकी उपेक्षा करें ना कोई हीन है ना कोई श्रेष्ट भगवान के नियम सब के लिए एक से है इस्त्री हो या पुरुष अपने आचरों से वो महा मानों और देव मानों बन सकता है रामचरित मानस के सच्चे अधिकारियों की व्याख्या करते हुए वंदन प्रसंग में कहा गया है सदा सुनई सादर नर नारी तेई सुर्वर मानस अधिकारी अर्थात जो इस्त्री पुरुष आदर पूर्वक से सुनते हैं वे ही इस सुन्दर मानस के अधिकारी उत्तम देवता है या नर और नारी दोनों को समान रूप से मानस का अधिकारी गोशित करके उनके बीच के बेद को अस्विकार किया गया है तथा दोनों के लिए सुर्वर अर्थात श्रेष देवता संभोधन देकर दोनों के देवत्व तक विकास की संभावना प्रकट की गई है किन्तु ध्यान रखने की बात ये है कि मात्र सुनना ही परियाप्त नहीं है सादर सुनने से व्यक्ति सही अर्थों में उसे पाने का अधिकारी भर बनता है पा नहीं लेता उसे अपने जीवन में अपनाना पड़ता है सादर सुनना तो उसकी पहली सीड़ी है यदि केवल कहना सुनना ही परियाप्त मान लिया तो समाज आदर्श नहीं बन सकता वरन आचरण की उपेक्षा के कारण उल्टी ही स्थिति पैदा हो सकती है ऐसी स्थिति का उल्लेक करते वे मानस में लिखा है दोहा इस्त्री पुरुष ब्रह्म ज्यान के सिवा दूसरी बात नहीं करते पर वे लोभवश कौडियों यानि की बहुत थोड़े लाब के लिए ब्रामण और गुरु की हत्या कर डालते हैं जहां केवल कहना सुनना ही परियाप्त मान लिया जाता है वहां अच्छी बातें केवल चर्चा का व्यसन बन कर रह जाती है और आचरण और ब्रस्टता चारों और फैल जाती है लेकिन जहां आचरण पर भी ध्यान दिया जाता है वहाँ श्रेष्ट समाज बन जाता है जनकपुरी के वर्णन में ऐसे ही समाज का चित्रन करते वे लिखा है अर्थात नगर के इस्त्री पुरुष रूप के बंडार सुगर श्रेष्ट धर्मात्मा सुशील और सुजान है श्रेष्ट समाज में हर व्यक्ति, शरीर से स्वस्थ, सुन्दर, बुद्ध से सुजान, विवेक शील तथा आचरण से सुशील और धर्म निस्ट होना चाहिए इस प्रकार के श्रेष्ट व्यक्तित्व बनाने का प्रयास किया जाना हर स्तर पर आवश्यक है नर नारी किसी एक पक्ष को विशेश अधिकार या विशेश प्रतिबंदित इस्थित में नहीं रखा जा सकता विकास की धारा दोनों के लिए समान रूप से खुली रहने चाहिए कोई अपनी ही उपेक्षा अपनी ही निश्क्रेता से ना बढ़े ये बात दूसरी है किन्तो किसी को पढ़ने का अधिकार ना देना भयंकर भूल है मनर्श शरीर हर व्यक्ति को किसी भी इस्तर तक बढ़ने की पूरी चूट भगवान की ओर से भी है जो विकास की शर्त उसके सिधान्त के अनुरूप आचरण करेगा वो कोई भी हो भगवान का प्रिय बन सकता है लिखा है अर्थाद वो पूरुष ही नपुनसक हो इस्तरी हो अत्वा चर अचर कोई भी जीव हो कपट छोड़ कर जो भी सर्व भाव से मुझे बचता है वही मुझे परम प्री है इन सब से ये बात सपस्ट हो जाती है कि अपने विकास के लिए इस्तरी या पुरुष किसी पर भी प्रतिबंध नहीं है स्वयम विक्सित होकर स्वयम अपने लिए तथा समाज के लिए दोनों ही समान रूप से उपयोगी सिद्ध हो सकते है ऐसा होना आवश्यक भी है राम राज के अंतरगत ऐसी ही स्थिति है उस समय की स्थिति के वर्णन में राम चरित मानस में लिखा है सब निर्दंब धर्मरत पुनी नर अरुनारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ग्यानी सब कृतग नहीं कपट सयानी अर्थात नर और नरी सबी दंब रही थे धर्म परायन है और पुन्यात्म है सबी चतुर और गुरवान है सबी गुळों का आधर करने वाले और पंडित है और सबी ग्यानी है सभी कृतग दूसरों के लिए किये हुए उपकार को मानने वाले हैं कपट चतुराई धूरता किसी में नहीं है कैसा सपस्ट और सुन्दर है नर नारी उनमें से कुछ नहीं सभी शेस्ट गुण और आचरण संपन है जिस समाज में ऐसी स्थिती पैदा की जा सकेगी वो सचमुझ राम राज का सच्चा प्रतीक कहा जा सकेगा इसी प्रकार राजा प्रताब भानु की कथा में भी आदर समाज विवस्था का वर्णन मिलता है सब दुख बरजित प्रजा सुखारी धरम शील सुंदर नर नारी उनके राज में प्रजा सब प्रकार के दुखों से रहित सुखी थी और सभी इस्त्री पुरुष, सुंदर और धर्मात्मा थे कहने की आवश्रक्ता नहीं कि जहां सभी नर नारी धरम शील होंगे वहां सुख की इस्तिति होना स्वाभावी की है रामायर में राजा जनक भी आदर्श राजा है तथा उनकी प्रजा सब प्रकार सुख संपत्य की अधिकारी है उनके वर्णन में भी नर नारी दोनों की समान स्थिति देखने को मिलती है पुर्णर नारिसु भग सुचि संता धरम शील ज्ञानी गुन वन्ता नगर के सभी इस्त्री पुरुष सुन्दर पवित्र साधु सुभाव वाले धर्म आत्मा ज्ञानी और गुडवान है आदर्श समाज ऐसा ही होना चाहिए अस्तु नारी के प्रती हींता का भाव हटाया जाए उसे विकास का पूरा आवसर और भरपूर सहयोग दिया जाए सुयम नारी आत्म हींता के घेरे से बाहर निकले अपने आपको उस सम्मान के अनुरूप बनाए जिस आधार पर उन्हें पूज कहा जाता रहा है नर नारी के नाम पर अंतर करना गलत है अंतर रहे तो गुणों के चरित्र के आधार पर रह सकता है वो तो नारी और पुरुश पुरुश के बीच भी रहता है सुमित्रा और मंतरा सूप नखात अथा मंदो दरी मारिच और केवर जैसों में अंतर बना ही रहेगा अस्तुनारी के प्रती हीन भाव हटा कर उसके प्रती पवित्र द्रिस्टी पैदा करना सभी के हित्मे है ऐसा किया ही जाना चाहिए